साथियों भारत के गाउं के लिए गाउं में रहने वालों के लिए जितना काम पिछले छे वर्षों में किया गया है उतना आजहादी के छे दसकों में भी नहीं हुआ छे दसक तक गाउं के करोड़ों लोग बैंक खातों से बंचित थे ये खाते अब जाकर के खुले है छे दसक तक गाउं के करोड़ों लोगों के घर में बिजिली का कनेक्शन नहीं था आज हर घर तक बिजली पहुँच चुकी है छे दसक तक गाउं के करोड़ों परिवार सावचालय से बंचित थे आज घर घर में सावचालय भी बन गए है साथियों दसकों तक गाउं का गरीब गैस कनेक्शन के लिए सोज भी नहीं सकता था आज गरीब के घर भी गैस कनेक्शन पहुँच गया है दसकों तक गाउं के करोडों परिवारों के पास अपना घर नहीं था आज गाउं के करीब परीब दो करोड गरीब परिवारों को पक्के घर मिल चुके हैं और आने वाले बहुत ही कम समय में जो बचे हुए हैं उनको भी पक्के घर मिले इसके लिए मैं जी जान से लगा हुआ हूँ, दसोकों तक गाओं के घरों में पानी, घर में पानी, पाइप से पानी, कुछ सोच नहीं सकता था, तीन-तीन किलोमेटर हमारी माताओ बेहनों को, सर पे इतना बोज उठा करके पानी लेने के लिए जाना परता था, अब हर घर मे पानी पहुचाना है, आज देश के ऐसे पंदरा करोड घरों तक पाइप से पीने का पानी पहुचाने के लिए जल जीवन मिशन चलाया जा रहा है, देश के हर गाओं तक अप्टिकल फाइबर पहुचेने का भी एक बहुत बड़ा भ्यान भी तेजी से हो रहा है, पहले ल मूबाइल फॉन में कनेक्शन आता है जाता है, इन समस्यों का समाधान वो अप्टिकल फाइबर में है, साथियों, जहां अभाव होता है, वहाँ ऐसी ऐसी ताकतों का प्रभाव, ऐसी ऐसी ताकतों का दबाव, परिशान करके रख देता है, आज गाव और गरीब को अभाव में रखना, कुछ लोगों की राजनीती का आधार रहा, ये इतिहास बताता है, बुद्काल बताता है, हमने गरीब को अभावों से मुक्ति का भिहान चलाया है, भावयो बहनों, ऐसे लोगों को लगता है, कि अगर गाव, गरीब, किसान, आदिवासी, ये ससकत हो तो उनको कौन पूछेगा, उनकी दुकान नहीं चलेगी, कौन उनके हाथ पर पकड़ेगा, कौन उनके सामने आ करके जूकेगा, और इसलिए इन लोगों का तो यही रहा, कि गाव की समझाय बनी की बनी रहे, लोगों की समझाय बनी की बनी रहे, ताकि उनका काम चलता रहे, और इसलिए कामों को अटकाना, लटकाना, बढ़काना, यही हूंके आतत हो गई थी, आजकल इन लोगों को खेती से जुड़े जो अइतिहासिक सिधार किये गए है, उनसे भी दिक्कत हो रही है, वो लोग बौकला है हुए है, यह बौकला हट किसानों के लिए नहीं है, खुद की दुनिया जो अब देश समझने लगाए ना उसकी परेशानी है, पीडी, दरकवीडी, बिछोलियों, गुस्खोरों, दलालों, इनका तंत्र खड़ा करके जो इनोंने एक अपना बढ़ा ही, इन एक प्रकार से मायाजाल बना के रखे थी, देश के लोगों ने उनकी मायाजाल को, इनके इन सेवे मनसुबों को डहाना देश की जनता ने शुरू कर दिया है, करोडो भारतियों की भुजाएं, जहां एक तरफ भारत के नवदिवान में जूटी हैं, वहीं ऐसे लोगों की सच्चाई भी उजागर कर रही है, देश के लूटने में लगे रहे हैं लोगों को, देश अब पहचानने लगा है, इसलिए ही ये लोग आजकल हर बात का आग बंद करके बद विरोध करो, गली गलोध करो, गंदी भाशा का परोग करो, ये करे हैं, इने न गरीब की चिंदा है, न गाउं की चिंदा है, न देश की चिंदा है, उनको हर अच्छे काम के प्रते परिशानी हो रही है, ये लोग देश की विकास को रोकना चाहते हैं, ये लोग नहीं चाहते हैं, कि हमारे गाउं, गरीब, हमारे किसान, हमारे स्रमीक भाई बेहन भी आत्मन निर्फर बने, आज क्रिशिक शेत्र में जो सुधार हुए है, उस से जिने किसानों को लगता था, लेकिन आज हमने डे गुणा MSP हमने करके दिखाया, वो नहीं कर पाये थे, छोटे किसानों, पशुपालों को, मच्छवारों को, किसान क्रेडिट कार मिलने से, जिनकी काली कमाय का रास्ता बंध हुए है, उनको आज समस्या हो रही है, यूरिया की नीम कोटिंग से, जिनके गैर कानूनी तौरतरी के बंध हो गए, दिक्कत उन्हें हो रही है, किसानों के बैंक खाते में सीधा पैसा पहुँचने से, जिनको परिशानी हो रही है, वो आज बेचेन है, किसान और खेद मद्दूर को मिल रही बीमा, पैंशन, ऐसी सुविदाओं, जिनको परिशानी है, उन्हों को हो रही है, वो आज क्रिश्टी सुधारों का विरोध करने में लगे हुए है, लेकिन किसान उनके साथ जाने को तयार नहीं, किसान उनको पहचान गया है,